नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ प्रभावित इलाकों की रिपोर्ट तैयार। Jharkhand के कृषि विभाग ने जमीनी हकीकत का आकलन करने के बाद राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सुखाड़ प्रभावित के रूप में चिन्हित किया है, जिसमें पलामू प्रमंडल को सबसे अधिक सुखाड़ प्रभावित क्षेत्र के रूप में चिन्हित किया गया, जबकि पूर्वी सिंहभूम और सिमडेगा सुखाड़ से प्रभावित नहीं है। राज्य आपदा प्रबंधन समिति की बैठक में इस रिपोर्ट पर विचार करने के बाद सुखाड़ की घोषणा की जानी। इधर सरकारी छुट्टियों की वजह से सुखाड़ से संबंधित रिपोर्ट केंद्र सरकार को 31 अक्टूबर को भेजे जाने की उम्मीद नहीं है। बता दें 31 अक्टूबर के बाद रिपोर्ट भेजने की स्थिति में केंद्रीय सहायता मिलने में काफ़ी देर होती है। कृषि विभाग की रिपोर्ट में कहा गया है कि राज्य में धान की बुआई 15 अगस्त तक होती है। हालांकि 31 जुलाई के बाद होने वाली धान की खेती में उत्पादन प्रभावित होता है। रिपोर्ट के अनुसार 31 जुलाई तक 18 लाख हेक्टेयर में धान की बुआई का लक्ष्य था। इसके मुकाबले सिर्फ 2.84 लाख हेक्टेयर 15 प्रतिशत में ही धान की बुआई हुई थी। बता दें अगस्त तक यह बढ़कर 30 प्रतिशत तक पहुंचा। वहीं पिछले 10 वर्षों के दौरान पहली बार ऐसा हुआ है जब जून और जुलाई में किसी भी दिन 24 घंटे में पैंसठ मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश नहीं हुई है। प्राइमरी स्कूलों में होगी तीस हजार हेडमास्टरों की नियुक्ति। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में तीस हजार प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति होगी। बता दें मिडिल स्कूलों के अलावा प्राथमिक विद्यालयों में भी हेडमास्टर बहाल होंगे। जिन प्राथमिक स्कूलों में 150 से ज़्यादा बच्चे नामांकित हैं वहां प्रधानाध्यापक रखे जाएंगे। ऐसे विद्यालयों समेत अपग्रेड किए गए मिडिल स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के पद सृजित किए जाएंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। बता दें राज्य में करीब बाईस हजार प्राथमिक स्कूल और तेरह हजार मिडिल स्कूल हैं। राज्य में बत्तीस सौ छियानवे मिडिल स्कूलों में ही प्रधानाध्यापक के पद सृजित हैं, जिनमें से मात्र बयासी में हेडमास्टर कार्यरत हैं, बाकी खाली हैं। आकांक्षी जिलों में Jharkhand के उन्नीस जिले शामिल। Jharkhand के 24 जिलों में से उन्नीस जिले आकांक्षी जिलों में शामिल हैं और यहां विभिन्न मानकों पर औसत स्थिति खराब रही है। इसके बाद आकांक्षी जिलों के लिए अलग से योजना शुरू होने के बाद सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाले जिलों में सिमडेगा, Ranchi और लातेहार शामिल है, जबकि dumka, चतरा और रामगढ़ पिछड़ी जिलों की सूची में शामिल हो गया है। योजना की शुरुआत के बाद से वर्तमान समय तक सिमडेगा ने तैंतालीस प्रतिशत का ग्रोथ दर्ज किया, जबकि Ranchi चालीस प्रतिशत और लातेहार बत्तीस प्रतिशत की वृद्धि के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। बता दें विभिन्न मानकों पर जिलों के ओवरऑल प्रदर्शन को देखें तो सिमडेगा ने ओवरऑल तैंतालीस प्रतिशत विकास का आंकड़ा दर्ज कर वहीं चालीस प्रतिशत इम्प्रूवमेंट के साथ Ranchi दूसरे नंबर पर है।
कांस्टेबल के चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पदों की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी। BSF, CRPF, ITBP, CISF, SSB, ARSSF और एनसीबी में सरकारी नौकरी के इच्छुक और एसएससी जीडी कांस्टेबल परीक्षा की तैयारी में जुटे उम्मीदवारों के लिए बहुत बड़ी खबर है। बता दें, कर्मचारी चयन आयोग ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और एसएसएफ में कांस्टेबल एवं असम राइफल में राइफलमैन तथा नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो में सिपाही के कुल चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है। आयोग द्वारा 27 अक्टूबर को जारी अधिसूचना के अनुसार सबसे अधिक दस हज़ार चार सौ संतानवे रिक्तियां सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ में निकाली गई है। वहीं इसके बाद सीआरपीएफ में नवासी सौ ग्यारह रिक्तियां विज्ञापित की गई है। बता दें, एसएससी जीडी कांस्टेबल अधिसूचना 2022 जारी होने के साथ साथ आवेदन प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। निर्धारित योग्यता रखने वाले आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार कर्मचारी चयन आयोग की आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर होम पेज पर दिए गए लॉगिन के द्वारा पंजीकरण कर सकते हैं। चिट्ठी आती जाती रहेगी, cm Hemant ने राज्यपाल के बयान पर बोले। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि चिट्ठी आती जाती रहेगी, साथ में सियासत भी चलती रहेगी। ये बातें गुरुवार को निर्वाचन आयोग द्वारा उनकी विधायकी को लेकर राज्यपाल को भेजी गई चिट्ठी के बाबत प्रश्न के उत्तर में कही। सीएम राजनीति से जुड़े अन्य सवालों को टाल गए। बता दें, त्योहारों से बढ़ेगी पारिवारिक संवाद। ननिहाल में सोहराई एवं वंदना पर्व मनाने के दौरान मीडिया से मुखातिब Hemant ने कहा है कि त्यौहार का समय है, इसका आनंद उठाइए। कोरोना के बाद इस त्यौहार में लोगों के बीच जाने का मौका मिल रहा है, इससे संवाद बढ़ेगा। अजीम प्रेमजी हेमंत सोरेन के लिए उठाई बड़ी जिम्मेदारी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की महत्वाकांक्षी योजना के तहत विकसित किए जा रहे मॉडल स्कूलों में पदस्थापित होने वाले शिक्षकों को 10 माह का विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिससे वे विद्यालय में चेंज मेकर के रूप में अपनी जिम्मेदारी निभा सकेंगे, जिसकी जिम्मेदारी अजीम प्रेमजी फाउंडेशन को दी गई है। इसकी शुरुआत पहले चरण में विकसित 80 मॉडल स्कूलों से हुई है। बता दें, इन स्कूलों के प्रधानाध्यापकों और शिक्षकों के प्रशिक्षण कार्यक्रम के प्रथम चरण में विशेष तौर पर अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान और हिंदी विषय पर ध्यान दिया जा रहा है। इन स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को पहले ही प्रशासनिक कार्यों की समझ विकसित करने के लिए आईआईएम Ranchi से प्रशिक्षण दिया जा रहा है। Ranchi हिंसा में ईंट पत्थर लाने के लिए युवकों को दिए गए थे पाँच पाँच हजार रुपए। राजधानी के मेन रोड में 10 जून को जुमे की नमाज के बाद हिंसा फैलाने में ईंट पत्थर का इस्तेमाल करने की योजना बनी थी। ईंट पत्थर पहुंचाने के लिए कई युवकों को पैसा का लालच दिया गया। पैसे के लालच में आकर कुछ युवकों ने सीमेंट के बोरे में ईंट पत्थर आदि की व्यवस्था की थी। इसके बाद भीड़ ने पत्थरबाजी की थी। ईंट पत्थर की व्यवस्था करने के एवज में युवकों को पाँच पाँच हजार रुपये दिए गए थे। इस बात का खुलासा हिंद पीठी कांड संख्या उनासी बाई दो हज़ार बाईस मामले में जेल में बंद कुर्बान चौक निवासी मोहम्मद अमन एवं निजाब नगर निवासी मोहम्मद सिराजुल के खिलाफ पथराव करने, भड़काऊ नारा लगाने समेत अन्य आरोप में दाखिल चार्जशीट में किया गया है। अमित अग्रवाल की तबीयत बिगड़ी, रिम्स में भर्ती। बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में बंद कोलकाता के व्यापारी अमित अग्रवाल को रिम्स के सेंट्रल इमरजेंसी में भर्ती कराया गया है। बता दें, शुक्रवार को अमित अग्रवाल ने पेट में तेज दर्द की शिकायत की, जिसके बाद जेल से बेहतर इलाज के लिए रिम्स भेज दिया गया। सेंट्रल इमरजेंसी में अमित का इलाज सर्जरी विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर विनय प्रताप की देखरेख में चल रहा है। डॉक्टरों के अनुसार पेट दर्द की दवा दे दी गई है, आवश्यकता जांच भी कराई जा रही है। जांच रिपोर्ट आने पर इलाज की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। गौरतलब है कि अमित अग्रवाल को ईडी ने पूछताछ के लिए रिमांड पर लिया था। रिमांड की अवधि समाप्त होने के बाद कोर्ट के निर्देश पर अमित को बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल भेज दिया गया था। आदिवासी महिलाओं को सभी मामलों में मिले 50 प्रतिशत आरक्षण। आदिवासी सेंगेल अभियान द्वारा धुमकुड़िया सभागार करमटोली चौक में आदिवासी बचाओ विचार सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसमें प्रस्ताव पारित किया गया कि आदिवासी महिलाओं को मान सम्मान अधिकार दिया जाए, साथ ही साथ सभी मामलों में उन्हें 50 फीसदी आरक्षण दिया जाए। जब तक आदिवासियों की भाषा, भाषा, जाति, धर्म, इज्जत, आबादी, रोजगार, चाषबास, संवैधानिक अधिकारों की रक्षा नहीं होगी, तब तक आदिवासियों को नहीं बचाया जा सकता। इसके लिए सभी संगठनों को मिलकर काम करने और बोलने की आवश्यकता है। कुर्मियों की एसटी बनाने की अनुशंसा करने वाले सांसद, विधायकों और राजनीतिक दलों को निशाने पर लिया जाएगा, क्योंकि ऐसा होना आदिवासियों के लिए फांसी का फंदा बन जाएगा। छठ पूजा के दौरान Ranchi की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव। राजधानी में छठ पर्व के दौरान ट्रैफिक जाम की समस्या उत्पन्न न हो, इसके लिए Ranchi पुलिस ने तैयारी पूरी कर ली है। इसके लिए 30 अक्टूबर की सुबह 8 बजे से लेकर रात के 11 बजे और 31 अक्टूबर की सुबह 2 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक शहर में भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक होगा। इससे संबंधित आदेश गुरुवार की शाम सिटी सह ट्रैफिक एसपी अंशुमान कुमार ने जारी कर दिया है। उक्त अवधि के दौरान भारी वाहन शहर क्षेत्र को छोड़कर रिंग रोड से अपने गंतव्य तक जाएंगे। कांके रोड में ट्रैफिक नियंत्रण के लिए विशेष इंतजाम भी किए गए हैं। कांके रोड में 31 अक्टूबर को दिन के 2 बजे से शाम के 7 बजे तक राम मंदिर एवं चांदनी चौक के पास एक्सेस कंट्रोल पॉइंट होगा। सिर्फ छठ वर्दी को लेकर घाट के तरफ जाने वाले वाहनों को प्रवेश की अनुमति होगी। गिरिडीह में ऑटो मारुति की टक्कर, तीन की मौत, आधा दर्जन से अधिक घायल। गिरिडीह धनबाद मुख्य मार्ग पर ताराटांड थाना क्षेत्र के बड़की टांड में गुरुवार को अपराह्न करीब दो बजे एक ऑटो और मारुति वैन के बीच हुई टक्कर में ऑटो पर सवार पति पत्नी समेत तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दोनों वाहनों में सवार आधा दर्जन से अधिक लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। मृतकों में गांडे थाना क्षेत्र के मंडरो निवासी बाल मुकुंद यादव, पिता शिवलाल यादव, मुकुंद की पत्नी ममता देवी और गांडे थाना इलाके के डोकीडीह के रहने वाले मुख्तार शामिल हैं।
चार दिवसीय छठ महापर्व आज से शुरू। सूर्योपासना का चार दिनी महापर्व छठ आज शुक्रवार को नहाय खाए के साथ आरंभ हो गया है। स्नान ध्यान के उपरांत छठ व्रती आज शुक्रवार को कद्दू और भात ग्रहण करेंगी। प्रातःकाल कई छठ व्रतियों ने नजदीक के नदी तालाब गई। वहीं कई व्रतियों ने अपने घरों में ही स्नान कर सूर्य देव को जल अर्पित करने के बाद नया वस्त्र धारण किया। सूर्य देव के समक्ष व्रत का संकल्प लिया। वहीं भगवान भास्कर से व्रत पूरा करने की शक्ति मांगी गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.